हमारे साथ मने जो पेंट ड्राइब है उसको छिनने का कोषिश किया गया है और जान से मार दने का कोषिश किया गया है एविडेंस एक्ट 65B के तहद जो वीडियो फूटेज CCTV का इनके पास मौजूद था उसको हमने उस एक्ट के तहद आज पेंड्राइब में नियाले में ताखिल किया है तामकी तिया पेंड्राइब छिनने के कोशिक किये हुए थे पेंड्राइब क्यों चिनना चाह रहा है और वीडियो को मिटाने के लिए जतना फोटेज है वो मेरे पास में इसलिए आज संतोस कुमार जो की कुछबा जाती से आते हैं उनके द्वारा मिनापूर्थन प्रवारी राइस बैठा समेत 14 के खिलाफ जो धर्मानतन और धार्निक भावना को ठेस पहुचाने के आरोप में जो मुकदमा दर्ज किया गया था उसमें आज सुनवाई थे मानिये मुख न्याइद अधिकारी के अनपश्तित रहने करन सुनवाई नहीं हो सकी परंतु एक सबसे बड़ी मामला जो सामने आया है कि संतोस जो की केस दर्ज कराया था उसको घर पर चरकर के सभी अव्युक्त धमकी दिये हैं और अंजाम भुगतने की बात कहे हैं हत्या कर देने, करवाद देने, अफ्रहन करने और करवाद देने और जूटा जूटा मुकदमा में फसा कर बरवाद करने की धमकी दिगई है इस आसे का आबेदन आज संतोस कुमार और उसकी मा की और से उसकी मा ने भी यहाँ धमकी की बात सुईकारी है आज न्याले में आबेद दवाब दे रहा है कि सठाने के लिए कभी भी किसी भी प्रकार का कोई धियन होनी घटना प्रिवादी संतोष कुमार कुस भाग के खिलाप लोग कर सकते हैं घटना को अंजाम दे सकते हैं इसलिए हमने नियाले से स्वक्षा की गुवार की है उसके साथ साथ एविडेंस एक्ट 65B के तहद जो विडियो फूटेज CCTV का इनके पास मौजूद था उसको हमने उस एक्ट के तहद आज पेन ड्राइब में नियाले में ताखिल किया है इसके साथ ही एक आश्चर जनक बात और हुई है आज मुकदमा में कि बिरोधी पार्टी कुछ और समाजिक तत्व जिसमें इनके परिवादी के भाई भी हैं उसके द्वारा एक सपत पत्र नियाले में दाखिल करवा करके इस बरे मामले को दवाने का परियास किया है और आपको सुनकर अश्चर्ज होगा कि वह दाखिल इनके खिलाप करा हैं लेकिन जो आरोफ हम लोग का है कि महाबीरी जंडा को उखार करके हिंदूों की भावना को ठेश पुलिस के द्वारा पहुचाई गई है यहां सभी के हाफिट इफिट और सपत पत्र में यहां आपको मिलेगा कि उन लोगों ने अपने इफिट इफिट में इस बात को सुईकार किया है कि पुलिस के द्वारा महावीरी जंडा को उखारा गया है अब इस मामले में एक नया मोड आ गया है इसलिए नियाले को हम लोगों ने यहां आभिदन दे करके गुहार लगाई कि इनकी सुख्छा की जाए और अश्चर्ज की बात है कि घर छोड़ करके भागे भागे फिर रहे हैं इनको डर है कि कहीं किसी तरह का कोई अन्हुनी घ तु़्य कोई आगे इए जो छेणेवए भी कोशिश किये हैं त्रे दोसमी रात के वह आदमी का नाम है बिनोत क पोशमाहा अनिर कुमार चंडे शर परसाज राजीईक पुमार राजेष कुमार राजेष डाटर ऑर असोग कुमार शिंग और अगरा असोग कुमार गौरब कुमार पिता रविंदर परसाद यह लोग सब गोड़े रोरबाजी की यह पत्थर मारे हुआरे बहन के घर में रहते थे जानते थे पेपर के न्यूज में इतिहार दिये हुए थे कि यह बहीन के घर में रहते हैं वहां से हम बाल बच्चा लेके टेन के पठरी दने जाके 41 कि में पैदल चले हैं वहां एक गाची में हम रहे हुए हैं उसका भी वीडियो है हमारे पास में एक मैटम से हम बनवाए हुए थे उपूची हुई थी थी तो पूरा हमारे पास में भी पूरुख है जब दक्रिया है उनलोग तो भी नामजद किये हुए है नहीं नामजद नहीं किये हुए है लेकिन उनके दुवारा छिन जपत के काम किये हुए है उनलोग जो हम जंगल में भटक रहे हैं इधर उधर कि अब चाहब अब चुआध पटाए शचका आईड़ा